सो गाइस बोल्ट ने निकाल दिया है new smart watch Boult Striker plus and guys ये आपको ना सिर्फ 1500 में मिलेगा। यार काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं एंड कुछ कुछ चीज़ें ना जो मुझे इस वॉच में सरप्राइजिंग लगी है इस प्राइस को अगर कंसिडर करूँ तो। यार जल्दी से बात करते हैं इस वॉच के बारे में। ये आज ही लॉन्च हुआ है, बाय लिंक नीचे दे दूंगा। क्या आपको ये स्मार्ट वॉच खरीदना चाहिए? Is it really worth 1500? Let's find out. Talking about build quality, तो यार इस वॉच में ना आपको जिंक एलॉय का यूज़ किया गया है। भाई बिल्ड क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम लगती है। थोड़ा सा ये आपको बेजल्स दिखेगा बट काइंड ऑफ ना कर्व थोड़ा सा लगता है। लुक वाइज काफ़ी अच्छा है। इवन इसके जो स्ट्रैप भी है ना, इसकी डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है। क्वालिटी 1500 के हिसाब से जस्टिफाइड है एंड ओवरऑल यस मुझे अच्छा लगा। थोड़ा सा डस्ट आपका ये स्ट्रैप पकड़ सकता है बट ओवरऑल स्ट्रैप की क्वालिटी भी अच्छी है एंड भाई बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। बटन्स काफ़ी टैक्टाइल दे रखे हैं इसमें, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। डिस्प्ले की बात करूँ तो 1.39 इंच की एच डी डिस्प्ले देखने को मिलती है। 1500 में H D display not bad. And guys display की क्वालिटी यहाँ पे मुझे ना ब्राइटनेस डिस्प्ले की काफ़ी अच्छी लगी है, बट जो पिक्सल्स है ना वो मुझे लगी है थोड़ी और बेटर हो सकती थी। लाइक डिस्प्ले ओवरऑल तो अच्छी है बट थोड़ी और बेटर लाइक क्लियरिटी वाइज हो सकती थी। बाकी टच रिस्पॉन्स की बात करूँ गाइस तो टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। यूआई ओवरऑल यार काफ़ी स्मूथ दे रखा है, कुछ नया यूआई नहीं है बट यस स्मूथ यूआई है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। आपको इसमें alarm, stop watch, weather control ये सब देखने को मिलता है। अलार्म आप वॉच से सेट नहीं कर सकते हो। उसके अलावा गाइस आपको इसमें गेम्स भी देखने को मिलते हैं। तो यार अगर आपका ना बजट टाइट है एंड 1500 है ना तो डेफिनेटली यार काफ़ी अच्छा स्मार्ट वॉच है। एंड एक चीज़ है जो मुझे काफ़ी सरप्राइज किया यार, इस प्राइस रेंज में ना जनरली वॉचेस की ना एक्यूरेसी उतनी अच्छी नहीं होती है, but guys I am surprise इसकी ना एक्यूरेसी मुझे काफ़ी कमाल की लगी है। डेडिकेटेड सेंसर SpO2 का दे रखा है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग का, एंड काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। हालांकि यार मेडिकली यूज़ के लिए नहीं है डेफिनेटली, बट अच्छे से आपको आइडिया मिल जाएगा। वर्कआउट वगैरह करते हो तो आपको ना वो ट्रैकिंग अच्छी कर देता है, मतलब जिस काम के लिए स्मार्ट वॉच है वो कर देता है। ब्लूटूथ कॉलिंग है, ब्लूटूथ कॉलिंग में कोई दिक्कत नहीं है, सिंगल चिप ब्लूटूथ कॉलिंग नहीं है, बट यार मुझे क्लैरिटी काफ़ी अच्छी लगी है स्पीकर की, तो ओवरऑल माइक्रोफोन की क्वालिटी भी अच्छी है, तो ब्लूटूथ कॉलिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर नोटिफिकेशन वगैरह आता है ना आपके तो वो रिसीव कर सकते हो। एंड वाइब्रेशन मोटर डेफिनेटली अच्छा है एंड चीप क्वालिटी का नहीं है यार, सस्ता होके भी ना चीप क्वालिटी का वाइब्रेशन मोटर नहीं दिया है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। एक चीज़ और गाइज, अगर कॉल आता है ना तो आपको लाइक इस प्राइस रेंज में ना काफ़ी रेयर होता है, आपको इसमें ना वाइब्रेट का, ring and vibrate and silent का ऑप्शन मिलता है। तो ये दो चीज़ से मैं इसकी एक्यूरेसी से एंड ये वाला फीचर से मैं थोड़ा सरप्राइज हुआ यार, इस प्राइस रेंज में ना काफ़ी रेयर होती है ये चीज़ें। आईपी सर्टिफिकेशन की बात करूँ तो गाइस IP67 देखने को मिलता है, जस्टिफाइड है 1500 में IP67, no problem at all. तो यार अगर मैं फाइनल वर्डिक्ट की बात करूँ ना तो 1500 में आप बोल्ट का स्ट्राइकर प्लस डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हो। लुक वाइज यार काफ़ी कमाल का दिखता है एंड ओवरऑल एक्यूरेसी अच्छी है। तो अगर आपको ट्रैकिंग के लिए चाहिए एंड आपका बजट टाइट है 1500 है, then definitely bolt striker एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन होने वाला है आपके लिए गाइस। बाय लिंक नीचे दे दूंगा। लॉन्च प्राइस मिस करते हो मुझे डीएम कर सकते हैं Instagram में। वीडियो तक देख लिया, अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में।